अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to cook with NK। आज हम बनाएंगे pyaz ki sabji. बिल्कुल छोटी छोटी प्याज जो मिलती है उसकी आप इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगी। और ख़ास करके जब कोई सब्जी घर में अवेलेबल ना हो तो ये वाली सब्जी आप ज़रूर बना के ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे 2 से 3 बड़े चम्मच के करीब तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है। अगर आप चाहे तो ये वाली सब्जी को कुकर में भी बना के ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद उसमें आधा चम्मच के करीब राई डाल देंगे। राई को अच्छे से तड़कने देंगे और उसी के साथ हमें 1/4 टीस्पून के करीब हींग भी उसमें डाल देनी है। उसके बाद उसमें आधा किलो के करीब बारीक वाली प्याज डाल देनी है। मैंने यहाँ पे प्याज में इस तरह से बीच बीच में कट्स लगाए हैं ताकि वो जल्दी से पक जाए। प्याज डालने के बाद उसे अच्छे से उसी तेल में फ्राई करना है। 5 से 6 मिनट के लिए उसे अच्छी तरह से हमें ऐसे ही कुक करना है। और उसके बाद उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और 1 चम्मच के करीब अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे और उसके बाद उसे अच्छी तरह से भून लेंगे और उसमें 1/4 चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे। 2 चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। 1 से 1.5 चम्मच के करीब धनिया पाउडर भी डालेंगे। अभी ये सारे मसाले अच्छी तरह से भून लेंगे। अगर आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं ताकि मसाले जले नहीं। तो अभी ये सारे मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं। अभी हमें इसमें दही डालना है। तो यहाँ पे मैंने आधा कप के करीब दही डाल दिया है। अगर आप चाहे तो यहाँ पे दही के बदले फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। और दही डालने के बाद उसे अच्छी तरह से मिक्स करके पकाएंगे। दही से जो पानी छूटेगा वो सारा ड्राई नहीं हो जाता, तब तक के लिए हमें उसे ऐसे ही भूनना है। तो अभी मसाले से तेल भी छूटने लगा है, इसलिए अब हम उसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने आधे गिलास के करीब पानी उसमें डाल दिया है। प्याज को हमने पहले से ही भून लिया था, इसलिए उसे पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो अभी उसे कवर करके 5 से 6 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे। तो बस अभी ये सब्जी बनके तैयार है। और लास्ट में ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालकर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये सब्जी बनके रेडी है। इसे आप गर्मा गर्म ही रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये वाली सब्जी आप लंच या डिनर में कभी भी बना के ट्राई कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।